दुनिया चाहे कितनी ही रंग बिरंगी क्यों ना हो, मगर ब्लैक कलर की अपनी एक क्लास है। वैसे भी कहा जाता है कि उजाले का अस्तित्व ही तब है जब आसपास अंधेरा हो। इसी तरह दूसरे रंगों की खूबसूरती में भी काले रंग का बहुत बड़ा हाथ है। जानवरों की दुनिया में भी इस रंग की अपनी एक खास जगह है। इस दुनिया में ऐसे बहुत से क्रिएचर्स हैं जो पूरी तरह से काले हैं और उतने ही खूबसूरत और अट्रैक्टिव भी। ये काला रंग किसी किसी जीव के रूप को और भयानक भी बना देता है। आज के वीडियो में हम इन्हीं रेयर ब्लैक क्रिएचर्स के बारे में बात करने वाले हैं। बस आप आखिरी तक वीडियो के साथ बने रहिएगा। Reason of being black. जानवरों की बात करने से पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर क्या वजह है जिससे जीवों की स्किन का रंग काला हो जाता है। दरअसल सबकी बॉडी में एक पिगमेंट होता है जो स्किन और बालों का कलर डिसाइड करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इस पिगमेंट का नाम है मेलेनिन। जिनके शरीर में मेलेनिन एब्सेंट होता है उनकी पूरी बॉडी और हेयर सफेद या भूरे होते हैं। ये एक तरह की बीमारी है जिसे एल्बिनिज्म कहा जाता है। इंसानों के साथ साथ ये बीमारी किसी भी जानवर को हो सकती है। वही मेलानिन की हद से ज्यादा मौजूदगी स्किन और बालों को पूरी तरह से काला कर देती है। हम आज जिन भी जानवरों के बारे में बातें करने वाले हैं उन सभी का रंग मेलानिन की वजह से ही काला हुआ है। खैर, सारे ही सफेद और काले जानवर दिखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। हाँ, मगर इनकी स्किन का कलर कभी कभी जंगल में इनके सर्वाइवल को मुश्किल में डाल देता है, क्योंकि ये आसानी से पहचाने जा सकते हैं। इसके अलावा इनकी यूनिकनेस भी इनकी सबसे बड़ी दुश्मन है। Number 10, Black Panther. इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है Black Panther का। Black Panther कैट फैमिली का ही हिस्सा है जो पूरी तरह से काला होता है। ये कोई अलग स्पीशीज नहीं है, बल्कि लेपर्ड या जैगुआर स्पीशीज का ही एक मेंबर है। अगर Black Panther एशिया या अफ्रीका में दिखाई देता है तो ये एक लेपर्ड है, और अगर ये साउथ अमेरिका के रेन फॉरेस्ट में दिखाई देता है तो ये एक जैगुआर है। दरअसल मेलानिन की अधिकता की वजह से ही इसकी बॉडी के बालों का रंग पूरी तरह से ब्लैक हो जाता है, मगर इसकी बॉडी के स्पॉट्स इसकी स्किन पर तब भी होते हैं, वो बस बालों की वजह से छिप जाते हैं। खैर, ब्लैक पैंथर्स बहुत ही कम पाए जाते हैं और कभी कभी ही दिखाई देते हैं। ये अक्सर रात में शिकार करते हैं। रात के अंधेरे में इनका कलर इनके लिए वरदान साबित होता है, जो इन्हें छुपकर घात लगाकर वार करने में बड़ी मदद करता है। Number 9, Black snakes. सांप तो वैसे भी बहुत भयानक दिखते हैं, ऐसे में अगर उनका रंग काला हो तो सोचिए मंजर कितना भयानक हो सकता है।
मेलानिन की मात्रा ज्यादा होने की वजह से काले रंग के दिखने वाले ये snakes king cobra, rattle snakes या एडर्स किसी भी प्रजाति के हो सकते हैं। ये सांप कितने खतरनाक हो सकते हैं ये इनकी स्पीशीज पर ही डिपेंड करता है। कलर से इनके जहर का कोई लेना देना नहीं है। अब किंग कोबरा किसी भी कलर का हो, उसके जहर की एक बूंद भी आपको परलोक का रास्ता दिखा सकती है। हाँ, मगर कलर से काले सांपों को ये फायदा जरूर होता है कि ये अपने शिकार को दूसरे सांपों से मुकाबले में ज्यादा अच्छे से गर्म रख पाते हैं। इससे इन्हें कभी भी शिकार करने की सहूलियत मिल जाती है, इसलिए इनकी डाइट दूसरे सांपों की तुलना में बेहतर होती है। यही वजह है कि काले सांप जल्दी ग्रो करते हैं और थोड़े ज्यादा खतरनाक माने जाते हैं। अगर आपको कहीं काला सांप दिखे तो उससे 10 हाथ दूर हो जाइएगा। Number 8, black chicken. ये देखिए, चिकन इन ब्लैक। ये मुर्गा पूरी तरह से काला है। पूरी तरह से यानी पूरी तरह से। इसके बाहरी अंगों के साथ साथ इसके अंदरूनी अंग भी पूरे ब्लैक होते हैं। यहां तक कि इसकी हड्डियां भी काली होती है। काले रंग के प्रति ऐसा डेडिकेशन मैंने आज तक नहीं देखा। मुर्गे की इस प्रजाति का नाम आयाम सेमानी है और ये इंडोनेशिया में पाया जाता है। इस मुर्गे की एक किस्म हिंदुस्तान के मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के कुछ इलाकों में भी पाई जाती है। यहाँ इसे कड़कनाथ कहा जाता है। चिकन खाने वालों का मानना है कि ये चिकन दुनिया का सबसे टेस्टी चिकन है। एक तो ये स्पीशीज बहुत ही रेयर है, ऊपर से इसकी डिमांड भी बहुत ज्यादा है। ऐसे में इसकी कीमतों को तो आसमान छूना ही है। आप यकीन नहीं करेंगे, इस मुर्गे की कीमत बाजारों में हजारों में पहुंच जाती है। आपको कैसा लगा ये मुर्गा? Number 7, black squirrel. अगर आप कभी कनाडा, यूएसए या यूके गए हो तो हो सकता है कि आपने इस कमाल की गिलहरी को नोटिस किया हो। ऊपर से नीचे तक पूरी तरह से ब्लैक ये गिलहरी ज्यादातर नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में पाई जाती है। जब यूरोपियंस अमेरिका पहुंचे तो उन्होंने इसे अपने देशों में इंपोर्ट किया। यही वजह है कि ये खास गिलहरी यूके में भी देखने को मिलती है। खैर, इनकी संख्या बहुत ही कम है। इसे आप यूं समझिए कि हर 10,000 ग्रे स्क्विरल्स में एक ब्लैक स्क्विरल होती है। यहां एक बात और गौर करने वाली है कि दो ग्रे स्क्विरल्स कभी भी एक ब्लैक स्क्विरल रिप्रोड्यूस नहीं कर सकती। ब्लैक स्क्विरल के पैदा होने के लिए दोनों में से कम से कम किसी एक को तो ब्लैक होना ही पड़ेगा। वैसे ब्लैक स्क्विरल को अपने कलर का बड़ा फायदा होता है। ये रात में बड़ी आसानी से कहीं भी घूम फिर सकती है और ढेर सारा खाना इकट्ठा कर सकती है बगैर किसी की नजर में आए। Number 6, black penguin. In black and white पक्षियों को तो आपने देखा ही होगा, जो पक्षी होने के नाम पर एक काला धब्बा है। धब्बा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये एक ऐसा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता। यूं तो इन्हें देखकर ऐसा लगता है जैसे व्हाइट शर्ट पर ब्लैक टक्सीडो पहन रखा हो, मगर आप ये जानकर बहुत चक्के रह जाएंगे कि ऐसी भी पेंगुइन्स होती है जो पूरी तरह से ब्लैक होती है।
इसे देखिए जरा, ये तस्वीर एंटार्क्टिका के पास साल 2010 में ली गई थी। ये फोटो खींचने वाले फोटोग्राफर का नाम था एंड्रयू इवांस, जो इस समय नेशनल ज्योग्राफिक के लिए काम करते थे। इसे देखकर वैज्ञानिक भी पूरी तरह से हैरान थे। उन्होंने तो इसे 1 in a zillion kind of mutation करार दे दिया था। इससे पहले माना जाता था कि पूरी तरह से Black penguin एग्जिस्ट ही नहीं करती। ये दुनिया सचमुच रहस्यों से भरी पड़ी है। Number 5, black wolf. North America में पाए जाने वाले इस भेड़िए से मिलिए। भेड़िए वैसे भी बहुत खतरनाक दिखाई देते हैं और ऊपर से इस काले रंग ने इन्हें और डरावना बना दिया है। जनरली तो भेड़िए भूरे रंग में ही पाए जाते हैं, मगर जीन म्यूटेशन की वजह से इन खास भेड़ियों का रंग काला हो जाता है। दरअसल इसी तरह का सेम जीन म्यूटेशन काले कुत्तों में भी देखने को मिलता है। यानी जिस वजह से काले कुत्ते काले होते हैं, उसी वजह से ये भेड़िए भी काले होते हैं। खैर, एक जगह ये भेड़िए कुत्तों से अलग हो जाते हैं। इन कुत्तों का रंग ताउम्र काला ही बना रहता है, मगर ये केस भेड़ियों के साथ नहीं है। उम्र बढ़ने के साथ साथ धीरे धीरे इनके बालों का रंग काले से भूरा होने लगता है और ये फिर से आम भेड़ियों की तरह ही नजर आने लगते हैं। ठंडे और बर्फीले इलाकों में इनका काला रंग इनके शरीर को गर्म रखने में काफी मदद करता है। Number 4, black zebra. आमतौर पर ज़ीब्रा के शरीर पर ब्लैक एंड व्हाइट स्ट्राइप्स रहती है, मगर पूरी तरह से Black Zebra का मिलना बहुत ही रेयर है। ऐसा ही एक ज़ीब्रा मिला था नामीबिया के एटोशा नेशनल पार्क में। शुरुआत में तो लोगों ने इसे गधा या घोड़ा समझने की गलती कर दी, क्योंकि इसे देखकर कोई इसे ज़ीब्रा कहे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही थी। इसकी टांगों को छोड़कर इसका लगभग पूरा शरीर पूरी तरह से काला था। दरअसल ये ज़ीब्रा भी जीन म्यूटेशन का शिकार था। खैर, इसके रंग के अलावा इस जानवर में कोई भी बात अजीब नहीं थी। ये आम ज़ीब्रा की तरह था और उन्हीं की तरह बिहेव भी करता था। इस कमाल के ज़ीब्रा से मिलकर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। Number 3, black barn owl. अब बात करते हैं एक पक्षी की। जनरली बार्न आउल का कलर बहुत हल्का होता है और ये रात के समय तो पूरी तरह से सफेद दिखाई देते हैं। जैसा कि सभी जानते हैं कि उल्लू रात के समय ही शिकार के लिए निकलते हैं। ऐसे में इनके सफेद कलर की वजह से इन उल्लुओं को पहचानना बहुत आसान हो जाता है। मगर जैसा कि हम शुरुआत से देखते आ रहे हैं, मेलानिज्म की मार से ये बेचारा पक्षी भी अछूता नहीं है। इस प्रजाति के उल्लुओं में भी जीन म्यूटेशन की वजह से कभी कभी कुछ उल्लुओं का रंग डार्क ब्राउन या काला हो जाता है। इन स्पेशल उल्लुओं का ये कलर इनके लिए किसी अभिशाप से कम नहीं है, क्योंकि अपने अलग रंग की वजह से ये अपने भाई बहनों से अलग दिखाई देते हैं और इसलिए इनकी मां इन्हें अपना बच्चा मानने से ही इनकार कर देती है।
बिना लालन पालन और फीडिंग से इनका सर्वाइवल बहुत मुश्किल हो जाता है और यही वजह है कि ज्यादातर ब्लैक बाउन आउल्स की बचपन में ही मौत हो जाती है। Number 2, black European rabbit. मिलिए इस काले खरगोश से। ये भी देखने में इतना ही क्यूट है जितना कि व्हाइट रैबिट। ब्लैक रैबिट शुरुआत में केवल यूरोपियन कंट्रीज में ही पाए जाते थे, मगर धीरे धीरे अब ये लगभग धरती के हर हिस्से में पाए जाते हैं, केवल एशिया और एंटार्क्टिका को छोड़कर। यूरोप के देशों में इन खरगोश को अक्सर घरों में पाला जाता है। वैसे भी इतने प्यारे और यूनिक खरगोश देखकर किसका मन नहीं होगा इन्हें पालने का। खैर, डोमेस्टिक रैबिट्स के साथ साथ वाइल्ड में भी ब्लैक कलर के रैबिट्स पाए जाते हैं। जीन म्यूटेशन के चलते इनका कलर भी पूरी तरह से ब्लैक हो जाता है। हालांकि इससे इनके बिहेवियर में कोई खास चेंज नहीं आता। ये भी आम खरगोश की तरह ही होते हैं और उनमें आसानी से घुल मिल जाते हैं। Number 1, black buck. Well, आप समझ ही सकते हैं कि भारत में काला हिरण किसी सुपरस्टार से कम नहीं है। इन काले हिरणों को कृष्ण मृग भी कहा जाता है और इंडियन एंटीलोप भी। हालांकि सारे Blackbuck काले नहीं होते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में पाए जाने वाले इन स्पेशल हिरणों की संख्या बहुत ही कम है। खैर, ये भारत के आसपास पड़ोसी देशों में भी पाए जाते हैं, मगर बांग्लादेश से ये पूरी तरह से लुप्त हो चुके हैं। ये ज्यादातर मैदानों और छोटे जंगली इलाकों में रहते हैं, खासकर ऐसी जगह जहां रोज पीने के लिए पानी की बढ़िया व्यवस्था हो। ये हिरण दुनिया में पाए जाने वाले रेयर व्हाइट डियर से भी ज्यादा रेयर है। खैर, इनके बचाव और संरक्षण के लिए भारत सरकार बहुत कोशिश कर रही है, मगर हम जिम्मेदार नागरिकों को भी अपने कर्तव्य का ठीक ढंग से पालन करना चाहिए। आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। यूनिक और स्पेशल ब्लैक कलर के इन जानवरों को देखने और इनके बारे में जानने का आपका अनुभव कैसा रहा, हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल हमारे इस वीडियो को लाइक कर दे और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि हमारी नोटिफिकेशंस आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए।